काफी सारे मैसेजेस मुझ तक आ चुके हैं और ये बात को लेके बहुत तगड़ी कंफ्यूजन हो चुकी है बहुत सारे बच्चों के दिमाग में कि सर ये क्या होने वाला है। सबसे बड़ा डाउट जो दिमाग में बच्चों के आ रहा है वो ये आ रहा है कि सर क्या 85% रिजर्वेशन हो जाएगी SBI PO and SBI clerk की रिक्रूटमेंट में इंजीनियर्स की? क्योंकि एक आर्टिकल आया बिजनेस स्टैंडर्ड न्यूज़पेपर के अंदर और उसके तहत ये कंफ्यूजन बढ़ गई है और कुछ यूट्यूब पे भी ऐसी वीडियोस डाल दी गई हैं जिसके तहत ये कंफ्यूजन और मिस इन्फॉर्मेशन काफी ज्यादा फैल रही है। तो उसकी क्लैरिटी के लिए मैं यहाँ पे हूँ, मेरी बात समझिएगा ध्यान से। कहानी शुरू कैसे हुई बिजनेस स्टैंडर्ड के इस आर्टिकल से, जो पढ़ने में काफी पॉजिटिव लग रहा था बट उसके अंदर एक ऐसी लाइन लिखी हुई थी जिससे ये प्रॉब्लम शुरू हो गई। ये लाइन यहाँ पे लिखी हुई है, chairman Dinesh Khara says 85% of the recruitment for officer and associate level are engineers. अब एक बात समझो, सबसे पहले तो मैं ये बात यहाँ पे आपको पहले क्लियर, बिल्कुल क्लियर कर देना चाहता हूं कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। अभी तक एसबीआई कितने सालों से हायरिंग कर रहा है, अगर वो अपने रिक्रूटमेंट की एलिजिबिलिटी को चेंज करेगा तो उसके लिए एक ढंग से प्रेस रिलीज देगा, प्रॉपर एक डॉक्यूमेंट देगा और बहुत ही डिटेल्ड इंफॉर्मेशन देगा। तो ऐसे रातों रात नहीं बदला जा सकता इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से इतनी मेजर रिक्रूटमेंट ड्राइव का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ऐसे नहीं बदला जा सकता। और उसकी क्लैरिटी इसी पेज में दी गई है। यहां पे क्या होता है, इस पूरे आर्टिकल के क्रक्स की लाइंस को शॉर्ट में लिखा हुआ होता है। इस पूरे आर्टिकल का जो क्रक्स है ना, उसकी लाइन को शॉर्ट में लिखा होता है। ये लाइन आई कहां से है, देखो तुम इनकी स्मार्टनेस देखो ना, थोड़ा सा काम भी ऐसा ही है ना, इनकी स्मार्टनेस देखो। ये लाइन यहां से आई है इस पैराग्राफ से। इसमें क्या कहा गया ध्यान से सुनना। कह रहे हैं खरा की तरफ से, जो चेयरमैन साहब हैं मिस्टर खरा, उनकी तरफ से एक कहा गया है कि 85% जो रिक्रूटमेंट्स होंगी वो ऑफिसर और एसोसिएट की होगी। ऑफिसर एंड एसोसिएट लेवल के जो लोग आएंगे वो इंजीनियर होंगे, जबकि बैंक को इस चीज को लेके कोई बायस नहीं है। इसमें इसका कहने का मतलब समझो क्या है। वो कहना चाह रहे हैं कि हम इस साल जो रिक्रूटमेंट्स करने वाले हैं ना, उसमें से देखिएगा कि 85% जो लोग होंगे जो ऑफिसर या फिर क्लर्क लेवल पे आएंगे वो इंजीनियर्स होंगे। हमको हमारी ऐसी कोई स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट नहीं है, हम ऐसा कोई बायस नहीं करते हैं इसके फेवर में। क्लियरली लिखा हुआ है the bank had no bias in their favour. इस चीज के लिए बैंक कोई भी बायस नहीं है कि हमें सिर्फ इंजीनियर्स ही चाहिए, उनको तो ग्रेजुएट लेवल के लोग ही चाहिए। बट क्या हो रहा है, बहुत सारे बच्चे अप्लाई करते हैं, जो बच्चे सिलेक्ट होते हैं उनके पास तो डेटा है ना, वो सिलेक्ट होते हैं, उसमें देखते हैं वो ज्यादातर बच्चे इंजीनियर्स होते हैं। तो मिस्टर खरा ने उसी प्रोजेक्शन के हिसाब से कहा कि ज्यादातर बच्चे जो सिलेक्ट होते हैं वो इंजीनियर्स होते हैं। तो इस बार भी हम इतनी बड़ी ड्राइव जो लेकर आ रहे हैं रिक्रूटमेंट की, उसमें भी आप देखना 85% वुड बी इंजीनियर्स। ऐसा कहीं नहीं लिखा गया कि प्रेफरेंस दी जाएगी, प्रेफरेंस नहीं दी जाएगी। सब आइए, आपके नंबर, आपके एग्जामिनेशन, आपके मार्क्स, ये सब चीजें तय करेंगी कि आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा। अब इसी लाइन में अगर आप देखोगे ना, इसने क्या कर दिया, एक तो वुड बी, जो उन्होंने स्पेशली बोला वुड बी वर्ड यूज किया गया, वुड बी की जगह आर लगा दिया तो मतलब ही बदल गया। तो ये बहुत ही एक नॉर्मल एक प्रेस एक आर्टिकल है, एक न्यूज़पेपर का आर्टिकल है जो इंटरव्यू पर बेस्ड है, कोई ऑफिशियल इंफॉर्मेशन नहीं है जो आप सीधा ही मान लोगे, ठीक है। और दूसरी बात, इस इंफॉर्मेशन में भी ऐसा कहीं नहीं लिखा गया कि 85% इंजीनियर्स ही होंगे, नहीं, वो पुराने डेटा को रेफर करते हुए एक स्टेटमेंट दी गई कि हम ऐसी रिक्रूटमेंट ड्राइव लेकर आ रहे हैं और उसमें वुड बी जो ऑफिसर और एसोसिएट लेवल के लोग होंगे वो इंजीनियर्स होंगे, जबकि हमें ऐसा कोई बायस नहीं है, जो आना चाहे वो आ सकता है, वो ये कहना चाह रहे हैं, ठीक है। बात है रिक्रूटमेंट की, एक बार रिक्रूटमेंट की भी बात कर लेते हैं। पंद्रह हजार वैकेंसीज आने वाली हैं, खुश हो जाइए, खुश होने वाली बात है, ठीक है। पहले से वैकेंसीज बढ़ेंगी, ऑल्दो ये सारी पंद्रह की पंद्रह हजार नहीं है, पीओ वगैरह में सारी आपको दिखेंगी नहीं डायरेक्टली ये, क्योंकि इसमें इनकी सब्सिडरीज की भी होंगी और मोस्ट प्रोबेबली जो इनके सर्कल बेस्ड ऑफिसर्स होते हैं, सीबीओ होते हैं, उनकी भी होंगी। पर अच्छी बात है ये है कि लास्ट फाइनेंशियल ईयर में इन्होंने 139 नई ब्रांचेस खोली थी, इस फाइनेंशियल ईयर में ये 300 ब्रांचेस खोलने का टारगेट लेके चल रहे हैं। तो ज्यादा ब्रांचेस होंगी, ज्यादा ऑफिसर्स होंगे, तो यूजुअली जो 2000 के आसपास पीओ की वैकेंसीज होंगी उससे ज्यादा होंगी। यहाँ लिखा गया ग्यारह बारह हजार probationary officers across all the categories, तो बहुत अच्छी बात है, अगर ये नंबर मीट होता है तो खुशी की बात है। ये कोई एलिजिबिलिटी चेंज नहीं हुई है, शांत हो जाओ, ठीक है, ठीक है। अब एक और इंपॉर्टेंट बहुत बड़ी अपडेट, अभी साढ़े तीन बजे, बस अभी आज ही थोड़ी देर बाद साढ़े तीन बजे आपके लिए अरिथमेटिक की एक बहुत तगड़ी मैराथन लेके आ रहा हूं मैं। उस मैराथन में लाइव आओ, अटेंड करो, देखो कितने जबरदस्त सवाल हैं, सीखते हैं और अरिथमेटिक को और ताकतवर बनाते हैं। ये टॉपिक बड़ा इंपॉर्टेंट है, अरिथमेटिक तय करेगा कि आपका प्री क्वालिफाई होगा कि नहीं और मेंस का भी बेस बनाएगा ये आप सभी के लिए। मिलते हैं साढ़े तीन बजे उस मैराथन के अंदर। आप रिमाइंडर ऑन कर लीजिए, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डाल देता हूं।